Hello students, welcome to Dr. Deepa Dahake's NEET Biology। और आज के session में हम क्रेब्स चक्र पढ़ेंगे पादपों में श्वसन के chapter से। लास्ट क्लासेस में because of some disturbance and unavoidable circumstances last week में रेगुलर वीडियोस अपलोड नहीं हो पाए थे, तो sorry for that. From this session and इस वीक से अगेन हम लोग रेगुलर वीडियोस के थ्रू स्टडी करना स्टार्ट करेंगे। तो आज हम स्टार्ट करते हैं क्रेब्स चक्र। क्रेब्स चक्र पढ़ने के पहले एक बार लास्ट क्लासेस में जो आपने स्टडी किया था ग्लाइकोलिसिस, उसको रिकॉल कर लीजिएगा। ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया में ग्लूकोज के अणु का अपूर्ण ऑक्सीकरण आप कह रहे हैं, अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है और ग्लूकोज के एक अणु से दो पायरुविक अम्ल के अणुओं का निर्माण हुआ था। जो दो पायरुविक अम्ल के अणु निर्मित हुए हैं, उन दो पायरुविक अम्ल के अणुओं में तीन कार्बन यौगिक है पायरुविक अम्ल। और अब यह पायरुविक अम्ल कोशिका द्रव्य से याद रखिए कहाँ प्रवेश करता है, माइटोकॉन्ड्रिया के बाह्य कक्ष में। तो थोड़ा यहाँ पर आप एक बार इस रफ डायग्राम के थ्रू समझिए कि प्रक्रिया किस तरह से संपन्न होती है। तो क्रेब्स चक्र हम कर, पढ़ना जब प्रारंभ करते हैं तो उसके पहले आप देखिएगा कोशिका को हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे। इस कोशिका में कोशिका झिल्ली के अंदर आप याद रखिएगा कोशिका झिल्ली में ग्लूकोज आपका जो उपस्थित है, यह ग्लूकोज ग्लाइकोलिसिस के पथ के द्वारा सिक्स कार्बन का अणु ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया के द्वारा यह ग्लूकोज अपूर्ण रूप से ऑक्सीकृत होके पायरुविक अम्ल में परिवर्तित होता है। पायरुविक अम्ल तीन कार्बन के यौगिक है और मुख्य रूप से एक ग्लूकोज द्वारा दो अणुओं का निर्माण हो रहा है। अब यह पायरुविक अम्ल याद रखिएगा कोशिका द्रव्य से प्रवेश करता है माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया, जिन बच्चों को माइटोकॉन्ड्रिया का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वो कोशिका से संबंधित एक वीडियो, दो तीन वीडियो अपलोडेड है हिंदी में, वहाँ पर आप माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना को देख के पढ़ सकते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया की बाह्य झिल्ली और आंतरिक झिल्ली। आंतरिक झिल्ली में हम कहते हैं फिंगर लाइक अथवा अंगुलीनुमा प्रवर्ध होते हैं, जिसके कारण आंतरिक कक्ष अनेक छोटे-छोटे खंडों में विभक्त होता है। तो ये हम सामान्य रूप से ड्रॉ कर रहे हैं। और माइटोकॉन्ड्रिया में आप याद रखिए दो कक्ष आप सामान्य रूप से कह रहे हैं। यह जो डॉटेड पार्ट हम शो कर रहे हैं ये बाह्य कक्ष है और आंतरिक कक्ष जिसमें कि मैट्रिक्स उपस्थित होता है और इस मैट्रिक्स में क्रेब्स चक्र मुख्य रूप से पाया जाता है। अब यहाँ पे देखिए जो पायरुविक अम्ल है यह पायरुविक एसिड पी ए के फॉर्म में लिख रहे हैं यहाँ पे शॉर्ट में। पायरुविक अम्ल बाह्य कक्ष में प्रवेश करता है और बाह्य कक्ष में प्रवेश करके यहाँ पर यह पायरुविक अम्ल लिंक रिएक्शन में प्रवेश करता है। लिंक रिएक्शन मतलब कि वह अभिक्रिया जिसमें तीन कार्बन युक्त पायरुविक अम्ल दो कार्बन के एसिटाइल कोएंजाइम ए में परिवर्तित होगा। तो यहाँ पर याद रखिए आपका निर्माण किस में होता है, बाह्य कक्ष में एसिटाइल कोएंजाइम ए। यह कोएंजाइम ए दो कार्बन युक्त अणु है और अब यह कोएंजाइम ए याद रखिए प्रवेश करता है माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में और मैट्रिक्स में प्रवेश करने के पश्चात यह क्रेब्स चक्र में प्रवेश करके क्रेब्स क्रेब्स साइकिल को या क्रेब्स चक्र को प्रारंभ करता है। तो ये पार्ट ऑब्जेक्टिव जिन स्टूडेंट्स को ऑब्जेक्टिव देना है नीट के एग्जाम के लिए जो टारगेटेड होकर पढ़ रहे हैं सभी स्टूडेंट्स को मैं कहूँगी कि यहाँ पे साइट बहुत अच्छे से याद रखिए। ग्लाइकोलिसिस कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है, चेंज अब लिंक रिएक्शन हम कह रहे हैं, जो लिंक रिएक्शन है, लिंक रिएक्शन आपकी माइटोकॉन्ड्रिया की बाह्य कक्ष या उसको हम कहते हैं परामाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश, उस अवकाश में संपन्न होती है। उसका मुख्य कारण है कि पायरुविक अम्ल के लिए माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक झिल्ली अपारगम्य होती है, इसलिए पायरुविक अम्ल इसी बाह्य कक्ष में एसिटाइल कोएंजाइम ए में परिवर्तित होता है। बाह्य कक्ष से संबंधित एक महत्वपूर्ण भाग माइटोकॉन्ड्रिया के लिए और याद रखिए कि माइटोकॉन्ड्रिया के बाह्य कक्ष या परामाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस या अवकाश में प्रोटॉन्स का ग्रेडियंट अथवा हाइड्रोजन आयंस की सांद्रता अत्यधिक पाई जाती है। ये क्वेश्चंस ऑलरेडी आ चुके हैं। तो हाइड्रोजन आयन या प्रोटॉन की जो सांद्रता है वह अत्यधिक मात्रा में अगर क्वेश्चन आता है तो याद रखिए वो कहाँ पे मिलेगा, बाह्य कक्ष में। तो अब सबसे पहले हम पढ़ेंगे लिंक रिएक्शन क्या है, लिंक अणु कौन सा कहलाता है, योजक कड़ी हम कह रहे हैं या योजक अभिक्रिया कहते हैं। तो योजक अभिक्रिया इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसी रिएक्शन अथवा इसी अभिक्रिया के द्वारा ग्लाइकोलिसिस किसके संपर्क में या किससे जुड़ी हुई प्रक्रिया है, क्रेब्स चक्र के द्वारा जुड़ जाती है। तो सर्वप्रथम हम क्रेब्स चक्र प्रारंभ करने के पहले सबसे पहले हम यहाँ पे पढ़ते हैं लिंक रिएक्शन अथवा इसी को आप कह रहे हैं योजक अभिक्रिया, या हो सकता है हिंदी में कुछ और नाम हो, इसलिए मैं यहाँ पे इंग्लिश का ही नाम लिख रही हूँ, लिंक रिएक्शन। लिंक रिएक्शन जब पढ़ते हैं तो इसमें सिंपल इसमें याद रखिए जो पायरुविक एसिड है, पायरुविक एसिड अथवा पायरुविक अम्ल एक अणु के लिए ही हम ये पढ़ रहे हैं। वास्तविक रूप में पायरुविक अम्ल के कितने अणु निर्मित होते हैं, दो। पायरुविक एसिड कोएंजाइम ए की उपस्थिति में तथा एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन आप पढ़ते हैं, सॉरी एन एन ए डी की उपस्थिति में, not N A G, N A D की उपस्थिति में आप याद रखिएगा pyruvic acid pyruvate dehydrogenase enzyme के द्वारा यहाँ पे अलग-अलग बुक्स में एंजाइम्स आपको अलग-अलग मिलेंगे। कुछ बुक्स में पाइरुवेट डिहाइड्रोजिनेज मिलता है, कुछ बुक्स में कार्बोक्सिलेज एंजाइम, डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम भी मिलेगा। पाइरुवेट डिहाइड्रोजिनेज मुख्य रूप से याद रखिए, वास्तविक रूप में मल्टी एंजाइम कॉम्प्लेक्स, बहुत अनेक एंजाइम्स संयुक्त होके इस लिंक रिएक्शंस को कंटिन्यू करते हैं और यह पाइरुविक अम्ल कोएंजाइम ए और एनएडी की उपस्थिति में परिवर्तित होता है एसिटाइल कोएंजाइम ए में। पाइरुविक अम्ल थ्री कार्बन का यौगिक है, एसिटाइल कोएंजाइम ए दो कार्बन इस प्रक्रिया में एक अणु कार्बन डाइऑक्साइड का विमुक्त होता है और एनएडी आप याद रखिए एनएडी एनएडीएच टू में अथवा एनएडीएच और एच प्लस में परिवर्तित होता है। तो ये पार्ट इतना याद रखिएगा। अब ये जो एसिटाइल कोएंजाइम ए है ये आप याद रखिएगा नीट के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि लिंक मॉलिक्यूल ग्लाइकोलिसिस और क्रेब्स चक्र को योजक कड़ी के रूप में जो अणु जोड़ता है वह अणु कौन सा है, तो ग्लाइकोलिसिस और क्रेब्स चक्र की योजक कड़ी अथवा लिंक मॉलिक्यूल आप याद रखिएगा। लिंक मॉलिक्यूल हम कह रहे हैं अथवा योजक कड़ी कह रहे हैं। यह लिंक मॉलिक्यूल आप याद रखिए कौन सा है, acetyl coenzyme A. Acetyl coenzyme का निर्माण कोशिका में कहाँ पाया जाता है, तो ये भी याद रखिए एसिटाइल कोएंजाइम ए का निर्माण कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया के बाह्य कक्ष में पाया जाता है। यहाँ से बाह्य कक्ष से ही एसिटाइल कोएंजाइम ए अब क्रेब्स चक्र में प्रवेश करता है। अब हम अपना प्रारंभ करते हैं जो मेन अपने को चैप्टर आज टॉपिक स्टार्ट करना था, kreb cycle अथवा क्रेब्स चक्र। यहाँ पे सबसे पहले तो देखिएगा जब आप क्रेब्स चक्र पढ़ते हैं तो क्रेब्स चक्र को सर्वप्रथम सर हैंस क्रेब ने प्रतिपादित किया था। तो आप याद रखिएगा सर हैंस एडोल्फ क्रेब भी मिलेगा आपको बुक्स में। तो सर हैंस एडोल्फ क्रेब नामक वैज्ञानिक ने इसे प्रतिपादित किया, अतः इसे सामान्यतः हम क्रेब्स चक्र कहते हैं। दूसरा, इस प्रक्रिया में बनने वाले विभिन्न ऑर्गेनिक अथवा कार्बनिक अम्ल, जो चक्र आप जब पढ़ेंगे तो क्रेब्स चक्र में याद रखिएगा विभिन्न कार्बनिक अम्लों का निर्माण होता है और ये जो कार्बनिक अम्ल होते हैं ये सिक्स कार्बन के कंपाउंड है, फाइव कार्बन के कंपाउंड है और फोर कार्बन के कंपाउंड है। तो जो मुख्य रूप से विभिन्न कार्बनिक अम्ल बनते हैं उन कार्बनिक अम्लों में मुख्यतः तीन कार्बोक्सिलिक अम्ल के अणु उपस्थित होते हैं और परिणाम स्वरूप क्रेब्स चक्र को सामान्यतः हम कहते हैं ट्राई कार्बोक्सिलिक अम्ल चक्र, ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल अथवा ट्राइकार्बोक्सिलिक अम्ल चक्र। और शॉर्ट में इसी को हम पढ़ते आ रहे हैं कि क्रेब्स चक्र को सामान्यतः T C A cycle भी कहा जाता है। दूसरा अन्य नाम है क्रेब्स चक्र के लिए, जिसे सामान्य रूप से citric acid cycle अथवा सिट्रिक अम्ल का चक्र भी कहा जाता है। तो जब आप citric acid cycle कहते हैं तो क्यों आप सिट्रिक एसिड चक्र या citric acid cycle कह रहे हैं? जब हम चक्र को पढ़ना प्रारंभ करते हैं तब आपको क्लियर होगा कि इस चक्र में, क्रेब्स चक्र में पहला निर्मित होने वाला कार्बनिक अम्ल सिट्रिक एसिड होता है। सबसे पहले सिक्स कार्बन का सिट्रिक एसिड निर्मित होता है, अतः इस चक्र का नाम उसके पहले उत्पाद के आधार पर सिट्रिक एसिड चक्र अथवा citric acid cycle कहा गया है। एक महत्वपूर्ण पार्ट याद रखिएगा कि कितनी बार क्रेब्स चक्र संपन्न होता है या kreb cycle संपन्न होता है। तो ग्लूकोज के अणु के पूर्ण दहन अथवा पूर्ण ऑक्सीकरण को संपन्न करने के लिए जब एक ग्लूकोज का अणु प्रवेश करेगा तो याद रखिए क्रेब्स चक्र दो बार संपन्न होता है। और एक क्रेब्स चक्र में अगर आप ऊर्जा देखते हैं कि ऊर्जा की मात्रा कितनी विकसित, कितनी उत्पन्न होती है, तो एक क्रेब्स चक्र में याद रखिएगा या वन kreb cycle में मुख्य रूप से 15 एटीपी का निर्माण पाया जाता है। ये बिल्कुल याद रखिएगा कि टोटल 15 एटीपी जो है वो एक क्रेब्स चक्र के द्वारा निर्मित होते हैं। दो पायरुविक अम्ल ग्लूकोज के द्वारा निर्मित होते हैं, दो पायरुविक अम्ल वन बाय वन अथवा एक के बाद एक आपके प्रवेश करते हैं क्रेब्स चक्र में। प्रत्येक क्रेब्स चक्र के द्वारा 15 एटीपी अर्थात दो बार क्रेब्स चक्र संपन्न होने के कारण 30 एटीपी का निर्माण होता है। ग्लाइकोलिसिस में लास्ट session में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया में 8 एटीपी निर्मित होते हैं और इस तरह से ग्लाइकोलिसिस के 8 एटीपी और क्रेब्स चक्र के टोटल 30 एटीपी मिलके ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण पे 38 एटीपी का फॉर्मेशन करते हैं। तो ये पार्ट आप यहाँ पे याद रखिएगा क्रेब्स चक्र के इंट्रोडक्टरी फॉर्म में। अब हम यहाँ पर आते हैं कि क्रेब्स चक्र कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में कहाँ संपन्न होता है। तो अगर आपको क्रेब्स चक्र का स्थान याद रखना है तो क्रेब्स चक्र का स्थान आप याद रख सकते हैं कि क्रेब्स चक्र माइटोकॉन्ड्रिया के आंतरिक कक्ष अथवा आंतरिक कक्ष को ही हम आधात्री कह रहे हैं आप हिंदी में, अथवा मैट्रिक्स भी कहते हैं। तो आधात्री अथवा मैट्रिक्स में संपन्न होता है। तो स्थान आप याद रखिएगा। अब यहाँ पर हम माइटो क्रेब्स चक्र पढ़ना प्रारंभ करते हैं। तो क्रेब्स चक्र के पहले आप यहाँ पर देखिएगा, जब हम क्रेब्स चक्र पढ़ना प्रारंभ कर रहे हैं, फिर से हम यहाँ पे पढ़ते हैं ग्लूकोज के एक अणु से ग्लाइकोलिसिस द्वारा दो अणु पायरुविक अम्ल के निर्मित होते हैं, जिनको ऑब्जेक्टिव के लिए प्रिपेयर करना है Kreb cycle. वो स्टूडेंट्स मेनली एनसीईआरटी की Kreb cycle को पढ़िए। यहाँ मैं डिटेल्ड Kreb cycle draw कर रही हूँ क्योंकि उसके थ्रू आपका each and every questions clear होते हैं। एंड सेकेंडली जो क्वेश्चंस है वो कार्बन एटम के आधार पे भी आ रहे हैं कि कौन सा अम्ल जो है वो चार कार्बन यौगिक है अथवा पाँच कार्बन का अथवा सिक्स कार्बन का कंपाउंड होता है। पायरुविक अम्ल याद रखिएगा थ्री कार्बन कंपाउंड। अब यह पायरुविक अम्ल आपका लिंक रिएक्शन में जाता है। ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया आप याद रखिए कोशिका द्रव्य अथवा साइटोप्लाज्म में संपन्न हो रही है। और जब ये आप पायरुविक अम्ल का पढ़ रहे हैं तो पुनः पायरुविक अम्ल के दो अणुओं से दो अणु ही निर्मित होंगे, एसिटाइल कोएंजाइम ए के। यह एसिटाइल कोएंजाइम ए याद रखिए कितने कार्बन का यौगिक है, दो कार्बन का यौगिक होता है। दूसरा, जब आप यहाँ पे एसिटाइल कोएंजाइम ए पढ़ रहे हैं तो यह जो प्रक्रिया है इस प्रक्रिया को हम कह रहे हैं योजक अभिक्रिया अथवा लिंक रिएक्शन हम लिख रहे हैं। और इस लिंक रिएक्शन में याद रखिएगा एक अणु एन ए डी एच, प्रत्येक रिएक्शन के लिए एक अणु N A D H two, तो जब दो पायरुविक अम्ल के अणु प्रवेश करते हैं तो दो अणु N A D H two के निर्मित होंगे और दो अणु कार्बन डाइऑक्साइड के निर्मित होते हैं। और इस अभिक्रिया का अगर आप स्थान याद रखते हैं तो माइटोकॉन्ड्रिया का बाह्य कक्ष आप याद रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया के बाह्य कक्ष में यह अभिक्रिया संपन्न होती है। अब यहाँ से आप देखिएगा जो एसिटाइल कोएंजाइम है बाह्य कक्ष में निर्मित हुआ है, यह एसिटाइल कोएंजाइम में प्रवेश करता है माइटोकॉन्ड्रिया के आधात्री में अथवा मैट्रिक्स में। मैट्रिक्स में एसिटाइल कोएंजाइम में प्रवेश करके यह संपर्क में आता है। एसिटाइल कोएंजाइम में याद रखिए टू कार्बन का अणु है और यहाँ पर आपका होता है oxalo acetic acid. Oxalo acetic acid इसके पहले आप कहाँ पे पढ़ चुके हैं, सी फोर चक्र का स्थायी उत्पाद के रूप में आप पढ़ते हैं कि सी फोर साइकिल में जो स्टेबल प्रोडक्ट या स्थायी उत्पाद है वो फोर कार्बन का ऑक्जेलो एसिटिक एसिड अथवा ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल ओ ए ए बी हम कह रहे हैं। ये अम्ल याद रखिए कितने कार्बन का है, चार कार्बन का। फोर कार्बन का ऑक्जेलो एसिटिक एसिड टू कार्बन के एसिटाइल कोएंजाइम से क्रिया करता है और इस अभिक्रिया में आप याद रखिए एंजाइम अपना है सिट्रेट सिंथेटेज। तो सिट्रेट सिंथेटेज की उपस्थिति में टेज की उपस्थिति में आप याद रखिए ऑक्जेलो एसिटिक एसिड परिवर्तित होता है सिट्रिक अम्ल में। तो पहला बनने वाला सिक्स कार्बन का यौगिक अथवा अणु सिक्स कार्बन का जो है वो सिट्रिक अम्ल है। अतः आप याद रखिएगा कि इस प्रक्रिया को हम सामान्य रूप से, इस रिएक्शन को हम सामान्य रूप से citric acid cycle भी कहते हैं। अब यह सिट्रिक एसिड याद रखिएगा नेक्स्ट रिएक्शन में जाता है। यह अभिक्रिया एकोनाइटेज एंजाइम के द्वारा होती है और परिणाम स्वरूप सिट्रिक अम्ल आपका परिवर्तित होता है आइसो सिट्रिक अम्ल में। यहाँ पुनः अगर आप बुक्स में अपीयर करते हैं तो यह अभिक्रिया दो चरणों में पूर्ण होती है। Citric acid cis aconitic acid के द्वारा आइसोसिट्रिक एसिड में परिवर्तित होता है, परंतु सिस एकोनिटिक अम्ल याद रखिएगा एक अस्थायी यौगिक होता है और तुरंत वह यौगिक अस्थायी यौगिक आइसोसिट्रिक अम्ल में परिवर्तित होता है। आइसोसिट्रिक अम्ल भी आप याद रखिए सिक्स कार्बन का अणु होता है। अब यह आइसोसिट्रिक अम्ल आपका पुनः एंजाइम्स की क्रिया के द्वारा परिवर्तित होता है ऑक्जेलो सक्सिनिक अम्ल में। ऑक्जेलो सक्सिनिक अम्ल भी सिक्स कार्बन का यौगिक है तथा इस प्रक्रिया में जो एंजाइम है वह एंजाइम होता है आइसोसिट्रेट डीहाइड्रोजिनेज। यहाँ पे मुख्य रूप से याद रखिएगा जहाँ भी रिएक्शंस में डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम कार्य करता है उस रिएक्शंस में आप याद रखिएगा एन ए डी आपका परिवर्तित होता है N A D H two में। तो यह अभिक्रिया जिसमें कि N A D H two का निर्माण होगा, ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड अथवा ऑक्जेलोसक्सिनिक अम्ल अब डी कार्बोक्सिलेस एंजाइम के द्वारा अभिक्रिया करने के कारण एक कार्बन डाइऑक्साइड को विमुक्त करता है। एंजाइम यहाँ पे डी कार्बोक्सिलेज आप याद रखिए। और डी कार्बोक्सिलेज एंजाइम की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप फाइव कार्बन का अम्ल अल्फा कीटो ग्लूटारिक अम्ल का निर्माण पाया जाता है। अल्फा कीटो ग्लूटेरिक अम्ल का निर्माण यहाँ पे होगा और यह अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड याद रखिएगा फाइव कार्बन का कंपाउंड है। पहला क्रेब्स चक्र में ये क्वेश्चन भी आ चुका है कि क्रेब्स चक्र में पहला कार्बन डाइऑक्साइड किस अभिक्रिया के अंतर्गत निष्कासित होता है या रिलीज होता है। तो यहाँ पे याद रखिए जब ऑक्जेलोसक्सिनिक अम्ल से अल्फा कीटोग्लूटेरिक अम्ल का निर्माण होता है उस दौरान आप याद रखिएगा पहला कार्बन डाइऑक्साइड विमुक्त होगा और टोटल कितने कार्बन डाइऑक्साइड विमुक्त होंगे वो भी याद रखिए। क्रेब्स चक्र में केवल दो कार्बन डाइऑक्साइड विमुक्त हो रहे हैं क्योंकि दो कार्बन का यौगिक एसिटाइल कोएंजाइम में आपका प्रवेश करता है। माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स या आधात्री में ऑक्जेलो एसिटिक एसिड पहले से ही उपस्थित है और इसका चक्र में बार-बार पुनर्निर्माण पाया जाता है। अब यह ऑक्जे अल्फा कीटोग्लूटेरिक अम्ल पुनः आप याद रखिएगा अल्फा कीटोग्लूटारेट डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम के द्वारा यहाँ पर याद रखिएगा ये परिवर्तित होता है आपका। पुनः एक तो एन ए डी एच टू का निर्माण होगा और अल्फा कीटोग्लूटेरिक अम्ल से इस प्रक्रिया में कोएंजाइम ए का भी प्रयोग किया जाता है और परिणाम स्वरूप यहाँ पे सक्सिनाइल कोएंजाइम ए का निर्माण पाया जाता है। यह सक्सिनाइल कोएंजाइम ए अब याद रखिएगा कोएंजाइम ए को विमुक्त करता है और यह कोएंजाइम ए बार-बार इसी अभिक्रिया में उपयोग, उपयोग में लाया जाएगा। इस साल का अगर आप नीट का क्वेश्चन पेपर देखते हैं तो वहाँ पे एक आपको आया है कि सबस्ट्रेट बेस फॉस्फोराइलेशन की प्रक्रिया। तो सबस्ट्रेट बेस फॉस्फोराइलेशन की अभिक्रिया किस रिएक्शंस के बीच में हो रही है उससे संबंधित, इस क्रिया से संबंधित क्वेश्चन है। तो सक्सिनाइल कोएंजाइम है आप याद रखिए। अब आपका परिवर्तित होता है नेक्स्ट अम्ल जो कि आपका है सक्सिनिक अम्ल। सक्सिनिक अम्ल का निर्माण जब हो रहा है तो आप याद रखिए सक्सिनिक अम्ल फोर कार्बन का एसिड है, यहाँ पर एक कार्बन डाइऑक्साइड विमुक्त होगा। रिएक्शन आप महत्व विशिष्ट एंजाइम बार बार इसके लिए इसी साल आ चुका है। सक्सिनिक थायोकाइनेज, सक्सिनिक थायोकाइनेज आप याद रखिएगा एक अकेला एंजाइम है क्रेब्स चक्र का जो कि मैट्रिक्स अथवा आधात्री में अनुपस्थित है।
सॉरी, यह अम्ल आप याद रखिएगा एंजाइम सक्सिनिक थायोकाइनेज माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक झिल्ली पर उपस्थित होता है। तो सक्सिनिक थायोकाइनेज एंजाइम आप याद रखिएगा सबस्ट्रेट बेस फॉस्फोराइलेशन के लिए उत्तरदायी है तथा इस अभिक्रिया में ऊर्जा जीडीपी से जीटीपी के रूप में परिवर्तित और निर्मित होती है। तो ये पार्ट आप याद रखिए कि ऊर्जा किस रूप में उत्पन्न हो रही है, जीटीपी के रूप में। यह विशिष्ट अभिक्रिया है जो एंजाइम थायोकाइनेज द्वारा निर्मित हो रही, रिएक्ट हो रही है। एक मिनट, थायोकाइनेज के द्वारा अभिक्रिया की जाती है और यह एंजाइम एक अकेला क्रेब्स चक्र का ऐसा एंजाइम है जो माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक झिल्ली पर पाया जाता है। इसके पश्चात सक्सिनिक अम्ल याद रखिएगा पुनः परिवर्तित होता है फ्यूमरिक अम्ल में। एंजाइम यहाँ पर याद रखिएगा फ्यूमरेट डीहाइड्रोजिनेज हम सामान्य रूप से कहते हैं, फ्यूमरेट डीहाइड्रोजिनेज या सक्सीनेट, कुछ बुक्स में आपको सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज लिखा है। सबस्ट्रेट के बेस जिनमें नोमेनक्लेचर है तो सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम पुनः ये रिएक्शन बहुत अत्यंत विशिष्ट है क्योंकि यहाँ पे ऊर्जा आप याद रखिए फ्लेविन एडिनोसिन डाईहाइड्रोजन फॉस्फेट और एफ ए डी एच टू के रूप में निर्मित होती है। तो एफ ए डी के बजाय यहाँ ऊर्जा किस रूप में निर्मित हो रही है, एफ ए डी एच टू के रूप में होती है। इसके पश्चात आप याद रखिएगा कि यह जो फ्यूमरिक अम्ल है, यह फ्यूमरिक अम्ल फ्यूमरेज एंजाइम की क्रिया के द्वारा परिवर्तित होता है मैलिक अम्ल में और यह मैलिक अम्ल पुनः डिहाइड्रोजिनेज, मैलेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम के द्वारा क्रिया करके, क्रिया के द्वारा, तो अभिक्रिया जो है वो मैलेट डिहाइड्रोजिनेज के द्वारा संपन्न होगी और इस अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप पुनः याद रखिएगा जो एन ए डी है, एन ए डी आपका जहाँ भी हम कह रहे हैं कि हाइड्रोजिनेज डिहाइड्रोजिनेज है, वहाँ पर एन ए डी का अपचयन एन ए डी एच टू में पाया जाता है, तो एन ए डी एच टू में अपचयित होता है। इस प्रकार अगर आप देखेंगे तो क्रेब्स चक्र के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया में आपको थ्री स्टेप्स मिलेंगे जहाँ पे ऊर्जा एन ए डी एच टू के रूप में उत्पन्न हो रही है। वन स्टेप में रिएक्शन आपका रिएक्शन F A D H two को जनरेट कर रहा है। जी टी पी के निर्माण की प्रक्रिया या जो रिएक्शन है वो इसी साल नीट में आ चुका है, तो वो रिएक्शन आप याद रखिएगा। एंड टोटल अगर अब हम काउंट करेंगे तो टोटल आपके पास ए टी पी, क्योंकि ये जो आपका एन ए डी एच टू निर्मित हुआ है, इस एन ए डी एच।
टू को भी हम कहाँ पर इंक्लूड करते हैं, क्रेब्स चक्र की ऊर्जा के रूप में ही हम उसको इंक्लूड करते हैं। तो ये चक्र आप इसी रूप में याद रखिएगा। स्टूडेंट्स को इसको रिकॉल करने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, तो सबसे पहले आप याद रखिए acetyl coenzyme A and succinyl coenzyme A. पहले आप इस तरफ का पार्ट याद करिए, फिर इस तरफ के पार्ट को, या आपके अपने ऊपर है कि आपको किस तरह से एग्जाम्स के लिए इजी वे में साइकिल्स को रिकॉल करना है। जिनको सेपरेटली बिल्कुल नीट के लिए ही टारगेटेड होके पढ़ रहे हैं जो बच्चे ड्रॉपर्स के, वो इस साइकिल के साथ साथ एनसीईआरटी में जो डायग्राम दिया है kreb cycle का वो भी आप देख सकते हैं। वहाँ पे ओनली आपके सिट्रिक एसिड दिया हुआ है, अल्फा कीटोग्लूटेरिक कुछ ही अम्ल वहाँ पे दिए हुए हैं, टू थ्री वहीं, अ, अम्ल वही दिए हैं जहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड निर्मित होता है। तो ये पार्ट इतना याद रखिए। अब अगर हम क्रेब्स चक्र की ऊर्जा का अनुमान लगाते हैं कि किस तरह से 15 एटीपी आपके रिलीज़ होते हैं, तो यहाँ पे देखिएगा ये एन ए डी एच टू भी आपका निर्मित हो रहा है और एक एन ए डी एच टू से अगर आप प्रत्येक बार काउंट करते हैं तो प्रत्येक एन ए डी एच टू का मॉलिक्यूल 3 ए टी पी का निर्माण करता है। जी टी पी जहाँ पे निर्मित हो रहा है वहाँ पे एक ए टी पी निर्मित होगा। एफ ए डी एच टू से याद रखिए एफ ए डी एच टू का एक अणु हमेशा 2 ए टी पी का निर्माण करता है, तो 2 ए टी पी और इस एन ए डी एच टू से पुनः 3 ए टी पी। तो टोटल अगर आप ये काउंट करते हैं तो टोटल एक प्रत्येक क्रेब्स चक्र में कुल ऊर्जा का निर्माण होता है 15 एटीपी। तो जब एक एसिटाइल कोएंजाइम ए का अणु प्रवेश करता है तो 15 एटीपी का निर्माण और 2 कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण करता है। Similarly second molecule of acetyl coenzyme A भी यहाँ प्रवेश करेगा और वो पुनः 15 एटीपी का निर्माण करते हुए 2 कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन। तो टोटल ग्लूकोज के दहन में आप याद रखिए क्रेब्स चक्र में 4 कार्बन डाइऑक्साइड निर्मित होते हैं, 30 एटीपी निर्मित होते हैं और 2 कार्बन डाइऑक्साइड आपके लिंक रिएक्शन में बाह्य कक्ष में। इसलिए आप पढ़ते हैं कि ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण में 6 कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है और 38 एटीपी अणुओं का निर्माण होता है। तो इतना पार्ट आप सॉरी क्रेब्स चक्र के लिए याद रखिएगा। नेक्स्ट सेशन में अब हम पढ़ेंगे कि फॉस्फोराइलेशन की प्रक्रिया क्या है और किस प्रकार से इस एन ए डी एच टू और एफ ए डी एच टू के अणुओं के द्वारा एटीपी का निर्माण माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। कीमोऑस्मोटिक और रसायन संश्लेषी सिद्धांत है एटीपी के निर्माण के लिए, वो हम पढ़ेंगे। जो स्टूडेंट्स चैनल के साथ कनेक्ट हो रहे हैं उन सभी स्टूडेंट्स को कहूँगी कि kindly go through the previous videos, और अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं, आपके लिए किसी भी फॉर्म में अगर ये वीडियोस हेल्पफुल है तो काइंडली सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए। And up to next session, stay motivate and stay blessed.